स्वागत है आपका School Raj Theory में। आज हम आरंभ करने जा रहे हैं कक्षा आठ की विज्ञान। मैं आपको सरलतम भाषा में समझाने और सिखाने की कोशिश करूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला अध्याय, फसल उत्पादन एवं प्रबंधन। आप सभी ने खेती में उपयोगी किए जाने वाले औजार देखे होंगे, जैसे खुरपी, दराती, बेलचा, हल इत्यादि। इसके बारे में बाद में पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या आपके पता है हम फसल क्यों उगाते हैं? भोजन ग्रहण करने के लिए। और भोजन ग्रहण क्यों करते हैं? क्योंकि सजीव भोजन से प्राप्त ऊर्जा का उपयोग विभिन्न जैविक प्रक्रमों में करते हैं, जैसे पाचन, श्वसन, उत्सर्जन जैसी क्रियाओं के लिए। और हम भोजन पौधों एवं जंतु दोनों से प्राप्त करते हैं। क्या आपको पता है भोजन को बड़े स्तर पर उत्पादन की आवश्यकता क्यों है? क्योंकि एक विशाल जनसंख्या का भोजन प्रदान करने के लिए इसे नियमित उत्पादन, उचित प्रबंधन एवं वितरण की आवश्यकता होती है। कृषि पद्धतियाँ। लगभग दस हजार ईसा वर्ष पूर्व मनुष्य घुमंतु थे। घुमंतु का मतलब हुआ कि वह एक स्थान पर फसल उगाते थे, फिर उस स्थान पर नहीं उगाते थे, फिर दूसरे स्थान पर स्थानांतरित हो जाते थे और वहाँ फसल उगाते थे। इस तरह उन्हें विचरण करते हुए फसल उगाते थे। जब एक किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं तो उसे फसल कहते हैं। उदाहरण के लिए जैसे गेहूं की फसल का अर्थ है खेत में उगाए जाने वाले सभी गेहूं के पौधे। भारत एक विशाल देश है जहां ताप, आर्द्रता, वर्षा जैसी जलवायु परिस्थितियां एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में भिन्न है। अतः देश में विभिन्न भागों में विविध प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। इस विविधता के बावजूद मोटे तौर पर फसलों को दो भागों में बांटा गया है, खरीफ की फसल व रबी की फसल। खरीफ की फसल क्या होती है? वे फसल होती हैं जिन्हें अब वर्षा में बोया जाता है, वह क्या कहलाती हैं? खरीफ की फसल कहलाती हैं। भारत में वर्षा सामान्यतः कब होती है? जून से सितंबर तक। इसलिए खरीफ की फसल को कब उगाया जाता है? जून से सितंबर तक। इसमें कौन कौन सी फसलें आती हैं? धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली, कपास, ये खरीफ की फसलें हैं। फिर आते हैं रबी की फसल। रबी की फसल जिन्हें क्या कहते हैं? शीत ऋतु की फसलें। शीत ऋतु की फसलें कब उगाई जाती हैं? अक्टूबर से मार्च तक, और उन्हें रबी की फसल क्या है, वो रबी की फसल कहलाती हैं। कौन कौन सी रबी की फसल कौन कौन सी हैं? गेहूं, चना, मटर, सरसों, अलसी रबी की फसलें हैं। इसके अलावा कई स्थानों पर दालें, सब्जियां भी उगाई जाती हैं। ठीक है, फिर हम पढ़ते हैं आधारिक आधारिक फसलें पद्धतियाँ। आधारित फसलें पद्धतियाँ क्या क्या है? क्या आप जानते हैं धान की धान को शीत ऋतु में क्यों उगाया जाता है? क्योंकि धान को बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है, अतः इन्हें केवल वर्षा ऋतु में ही उगाया सकते हैं, इसलिए इन्हें शीत ऋतु में उगाया जाता है।
फसलें उगाने के लिए किसानों को अनेक क्रियाकलाप सामयिक अवधि के करने पड़ते हैं। आप देखेंगे कि क्रियाकलाप उस प्रकार के हैं जिनका उपयोग माली अथवा सजावटी पौधे उगाने के लिए करते हैं। क्रियाकलाप अथवा कार्य कृषि पद्धतियों जो आगे दिए गए हैं, कौन कौन से हैं? मिट्टी तैयार करना, बुआई, खाद एवं उर्वरक देना, सिंचाई, खरपतवार से सुरक्षा, कटाई, भंडारण। ठीक है, हमारी पहली पद्धति है मिट्टी तैयार करना। फसल उगाने के लिए मिट्टी तैयार करना प्रथम चरण है और ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि जड़ों को गहराई तक जाने के लिए पोली मिट्टी की आवश्यकता होती है। और पोली मिट्टी जो सूक्ष्म जीव रहते हैं और जो कृषि में सहायक जीव हैं जैसे केंचुआ, उनको विकसित करने के लिए पोली मिट्टी सहायक होती है। इसी प्रकार इसीलिए हम मिट्टी को पोला बनाते हैं। हम पिछली कक्षा में पढ़ चुके होंगे कि मिट्टी में खनिज, जलवायु, सजीव होते हैं। इसके अतिरिक्त मृत पौधे व जंतु भी मिट्टी में पाए जाते हैं। इस प्रक्रम में मृत जीवों में पाए जाने वाले पोषक मिट्टी में निर्युक्त होते हैं। यह पोषक पौधे द्वारा अवशोषित किए जाते हैं, क्योंकि ऊपरी परत के कुछ सेंटीमीटर पर ही पौधे की वृद्धि सहायक है। इसलिए उलटने पुलटने और पोला करने से पोषक पदार्थ ऊपर की ओर आ जाते हैं, जिससे कि क्या होता है, पौधे इन पदार्थों का उपयोग कर सकते हैं। इसलिए उलटना पुलटना और पोला करना फसल उगाने का अत्यंत महत्वपूर्ण कारक है। एवं इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इस प्रक्रिया को जुताई कहा जाता है। ठीक है, जुताई क्या कहते हैं? मिट्टी को उलटने पुलटने और पोला करने की प्रक्रिया को जुताई कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कृषि औजार। अच्छी उपज के लिए बुआई से पहले मिट्टी को भुरभुरा करना आवश्यक है। ठीक है, इनके लिए विभिन्न प्रकार के औजार उपयोग में लिए जाते हैं, जैसे हल, कुदाली, कल्टीवेटर इस कार्य में उपयोगी औजार हैं। हल क्या होता है? प्राचीन काल से ही हल का उपयोग जुताई व उर्वरक मिलाने, खरपतवार निकालने, मिट्टी खुरचने के लिए किया जाता है। यह औजार लकड़ी से बना होता है, जिसे बैलों की जड़ जोड़ी अथवा पशुओं की जोड़ी से खींचा जाता है। इसमें लोहे की मजबूत तिकोनी पत्ती लगी होती है, जिसे फाल कहते हैं। हल का मुख्य भाग लंबी लकड़ी से बना होता है, जिसे हल सेफ्ट कहते हैं। इसके एक सिरे पर हैंडल होता है और दूसरा सिरा जोत के डंडे से जुड़ा होता है, जिसे बैलों के गर्दन के ऊपर रखा जाता है और एक जोड़ी बैल एक आदमी की सहायता सरलता से चल सकता है। आजकल लोहे के हल तेजी से देसी लकड़ी की जगह ले रहे हैं, हमें पता है। फिर कुदाली क्या है? ये एक सरल औजार है जिसका उपयोग खरपतवार निकालने और मिट्टी को पोला करने के लिए किया जाता है। ये चौड़ी प्लेट होती है, ठीक है, ये कोदाली चौड़ी प्लेट होती है ये।
फिर कल्टीवेटर, आजकल जुताई ट्रैक्टर द्वारा संचालित की जाती है। ट्रैक्टर में कल्टीवेटर लगे होते हैं, उसी की सहायता से। कल्टीवेटर का उपयोग श्रम व समय दोनों को बचत होती है। फिर है बुआई। बुआई फसल का सबसे महत्वपूर्ण चरण है। इससे क्या होता है, पहले अच्छी गुणवत्ता वाले साफ और स्वस्थ बीजों का चयन करना किसानों को उपज देने की प्राथमिकता देता है। बीजों का चयन कैसे करते हैं? कुछ बीज ऊपर तैरने लगते हैं, आपको पता है। अगर आप कुछ बीजों को लेकर पानी में भिगो दोगे तो कुछ बीज ऊपर तैरने लगते हैं, वो क्षतिग्रस्त बीज होते हैं, उनसे पौधे नहीं उगते हैं, अतः जल पर तैरने लगते हैं। अच्छे व स्वस्थ बीज क्षतिग्रस्त बीजों को अलग करने की अच्छी विधि है। बुआई से पहले बीज बोने के औजारों के बारे में जानना आवश्यक है। परंपरागत औजार कौन-कौन से हैं? परंपरागत औजारों में बीजों की इस बुआई के इस्तेमाल किए जाने वाले औजार कीप के आकार का होता है, जैसे कीप ये रहा। अंदर डालने के लिए दो तीन नुकीले सिरे वाले पाइपों से गुजरती है और ये सिरे मिट्टी में भेद कर बीजों को स्थापित करते हैं। सीड ड्रिल, आजकल बुआई के लिए ट्रैक्टर द्वारा संचालित सीड ड्रिल का उपयोग होता है। द्वारा बीजों को समान दूरी एवं गहराई बनी रहती है और सुनिश्चित करता है कि बुआई के बाद बीज मिट्टी द्वारा ढक दिए जाएं। इससे बीजों को पक्षियों द्वारा खाए जाने से रोका जा सकता है। सीड ड्रिल द्वारा बुआई करने से समय एवं श्रम दोनों की बचत होती है। सीड ड्रिल क्या होता है? ऐसा होता है, ठीक है। आपको पता है पौधों को अत्यधिक घने होने से रोकने के लिए बीजों को उचित दूरी पर रोपना अत्यंत महत्वपूर्ण है। इससे क्या होता है, पौधों को सूर्य प्रकाश, पोषक जल जल की पर्याप्त मात्रा की आवश्यकता होती है, तो अधिक घनेपन को रोकने के लिए कुछ पौधों को निकाल कर हटा दिया जाता है। फिर है खाद एवं उर्वरक मिलाना। वह पदार्थ जिन्हें मिट्टी में पोषक स्तर बनाए रखने के लिए मिलाया जाता है उन्हें खाद व उर्वरक कहा जाता है। ये मिट्टी फसल को खनिज प्रदान करते हैं, ठीक है। फसलों को लगातार उगाने से मिट्टी के कुछ पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। इस क्षति को पूरा करने के लिए किसान खेतों में खाद देते हैं। यह प्रक्रम खाद देना कहलाता है। अपर्याप्त खाद देने से पौधे कमजोर हो जाते हैं। खाद एक कार्बनिक पदार्थ है जो पौधों या जंतु अपशिष्ट से प्रदान किया जाता है। किसान पादप एवं जंतु अपशिष्टों के एक गड्ढे में डालते हैं तथा इसका अपघटन होने के लिए खुले में छोड़ देते हैं। अपघटन कुछ सूक्ष्म जीवों द्वारा होता है। अपघटित पदार्थ खाद के रूप में उपयोग किया जाता है, जो कि हम कक्षा छः की वर्मी पोस्ट कंपोस्ट केचुओं द्वारा खाद को तैयार करने पढ़ चुके हैं।
ये क्या कर रहे हैं, इन्होंने कुछ मिट्टी ली है, मिट्टी के अंदर मूंग डाल दिए हैं और कुछ दिनों बाद वो उर्वरक के साथ वो इस प्रकार बने हैं। आप ये घर पे ट्राई कर सकते हैं, उगा के देखिएगा। उर्वरक के उत्पादन में फैक्ट्रियों में किया जाता है। उर्वरक का उत्पादन फैक्ट्री में किया जाता है। उर्वरक के कुछ उदाहरण urea, ammonia, sulphate, super sulphate, potash, NPK, nitrogen phosphate और पोटेशियम। इनके उपयोग से किसानों को गेहूं, धान, मक्का जैसी फसलों का अच्छी उपज प्राप्त होती है। ये जल प्रदूषण का एक महत्वपूर्ण स्रोत बन गए हैं आजकल, इसलिए हम जैविक खाद का उपयोग करना चाहिए। मिट्टी में पोषक पोषकों की महत्वपूर्ण और प्रतिपूर्ण का एक अन्य तरीका फसल चक्रण भी है। फसल चक्रण के बाद खेत में दूसरे किस्म की फसल एकांतर क्रम में उगाकर किया जाता है। पहले उत्तर भारत में किसान फलीदार चारा एक ऋतु में उगाते थे तथा गेहूं दूसरी ऋतु में। इससे मिट्टी में नाइट्रोजन का पुनः पूरण हो जाता था। किसानों को इस पद्धति को अपनाने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। पिछली कक्षा में पढ़ चुके हैं कि आप राइजोबियम बैक्टीरिया के विषय में पढ़ चुके हैं। ये एक फलीदार ल्यूगेनियस पौधा की जड़ों में ग्रंथियों में पाए जाते हैं और ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं वायुमंडल से। उर्वरक व खाद में अंतर क्या है? उर्वरक एक मानव निर्मित लवण है और खाद प्राकृतिक है। उर्वरक उत्पादन फैक्ट्री में होता है और खाद खेतों में बनाई जाती है। उर्वरक मिट्टी में ह्यूमस प्राप्त नहीं होता और खाद से मिट्टी में ह्यूमस की प्रचुर मात्रा प्राप्त होती है। उर्वरक में पादप पोषक जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम की प्रचुरता होती है। पादप में तुलनात्मक ये कम होते हैं। खाद के लाभ कौन कौन से हैं? जैविक खाद के उर्वरक की अपेक्षा अच्छी मानी जाती है। इसका मुख्य कारण क्या है? देखो, इससे मिट्टी की जल धारण की क्षमता वृद्धि होती है, मिट्टी में भुरभुरी व सरंध्र हो जाती है, जिससे गैस विनिमय सरलता से होता है। इसमें मित्र जीवाणु की वृद्धि होती है और मिट्टी की गठन की मिट्टी का गठन भी सुधर जाता है। फिर हम देखते हैं सिंचाई। जीवित रहने के लिए प्रत्येक जीव को जल की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार पौधों को भी जीवित रहने के लिए जल की आवश्यकता होती है। पौधों में लगभग नब्बे परसेंट जल होता है, तो इन्हें जल की आवश्यकता ज़्यादा होती है। जल में घुले हुए पोषक का स्थानांतरण पौधे प्रत्येक भाग में होता है। ये फसल की पोल व गर्म हवा से रक्षा करता है। स्वस्थ फसल वृद्धि के लिए मिट्टी की नमी को बनाए रखने के लिए खेत में नियमित रूप से जल देना आवश्यक है। निश्चित अंतराल पर खेत में जल देना सिंचाई कहलाता है। सिंचाई क्या कहलाता है? निश्चित अंतराल में खेतों में जल देना सिंचाई कहलाता है। सिंचाई का समय एवं बारंबारता फसलों, मिट्टी एवं ऋतु में भिन्न होता है। गर्मी में पानी देने की बारंबारता अपेक्षाकृत अधिक होती है। ऐसा क्यों है? क्या मिट्टी में जल वाष्पन अधिक होता है? बताइए। क्योंकि मिट्टी में जल वाष्पन अधिक होता है, अपेक्षाकृत गर्मियों गर्मियों में अधिक होता है अपेक्षाकृत सर्दियों से। इस प्रकार हमें गर्मियों में जल देने की आवश्यकता ज़्यादा रहती है। सिंचाई के स्रोत कौन कौन से हैं? कुएँ, जलकूप, तालाब, झील, नदियाँ, बांध, नहर इत्यादि। ठीक है। सिंचाई के परंपरागत तरीके कौन कौन से थे? पहले क्या करते थे? मोट, चैन, ढेकली, रहट, इन सभी से हम पानी से सिंचाई करते थे। ठीक है। और आधुनिक सिंचाई विधियाँ, स्प्रिंकलर। स्प्रिंकलर विधि क्या है? स्प्रिंकलर क्या होता है? असमतल भूमि के लिए किया जाता है जहाँ जल की कम मात्रा में उपलब्ध होता है। उद्धव पाइपों के ऊपरी सिरों में घूमने वाले नोजल लगे होते हैं। ये पाइप निश्चित दूरी पर मुख्य पाइप से जोड़े जाते हैं। जब पंप की सहायता से जल मुख्य पाइप से भेजा जाता है तो वे घूमते हैं जिस और नोजल से पानी बाहर आता है और पेड़ों पर, पौधों पर छिड़काव होता है, जैसा वर्षा हो रही हो। छिड़काव लॉन, कॉफ़ी की खेत, कई अन्य फसलों के लिए अत्यंत उपयोगी है। फिर है ड्रिप सिस्टम। इस विधि का जल बूंद बूंद करके सीधे पौधों की जड़ों में गिरता है, अतः इसे ड्रिप तंत्र कहते हैं। ये फलदार पौधे, बगीचे, वृक्ष को पानी देने के लिए सर्वोत्तम तरीका है। इससे पौधों को बूंद बूंद करके जल प्राप्त होता है। विधि में जल बिल्कुल व्यर्थ नहीं होता, अतः यह जल में की कमी वाले क्षेत्रों के लिए वरदान है। खरपतवार से सुरक्षा, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है। खेतों में कई अवांछित फल प्राकृतिक रूप से उग जाते हैं और उन अवांछित फलों, उन अवांछित पौधों को ही खरपतवार कहते हैं। खरपतवार हटाने को निराई कहते हैं। खरपतवार हटाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? निराई। निराई आवश्यक है क्योंकि खरपतवार जल, पोषक, जगह, प्रकाश की स्पर्धा का स्पर्धा कर फसल की वृद्धि पर प्रभाव डालते हैं। कुछ खरपतवार कथाई के में भी बाधा डालते हैं तथा मनुष्यों एवं पशुओं के लिए विषैली हो सकते हैं। खरपतवार को हटाने एवं उनकी वृद्धि को नियंत्रित करने के लिए विभिन्न तरीके अपनाते हैं। खरपतवार को नियंत्रित करने के लिए हम खरपतवासी, खरपत विनाशी रसायन का भी उपयोग करते हैं, जैसे कौन कौन से हैं? टू फोर डी खेतों में छिड़काव किया जाता है, जिससे खरपतवार पौधे मर जाते हैं, परंतु फसलों को भी और फसलों को कोई हानि नहीं पहुंचती। खरपत खरपतवारनाशी को जल में आवश्यकता अनुसार मिलाकर स्प्रेयर की सहायता से खेतों में छिड़काव किया जाता है। परंतु छिड़काव करते समय अपना मुंह व नाक को कपड़े से ढक लेनी चाहिए, क्योंकि ये हमें किसान की किसानों की स्वास्थ्य पर गलत प्रभाव डालते हैं। फिर है कटाई। फसल की कटाई एक महत्वपूर्ण कार्य है। फसल की कटाई की जाने के बाद उसे फसल पक जाने के बाद उन्हें कट, काटना कटाई कहलाता है। कटाई के दौरान पौधों को खींचकर उखाड़ लेते हैं अथवा धरातल के पास से काट लेते हैं। एक एक अनाज फसल को पकने में तीन चार महीने लगते हैं। हमारे पास हमारे देश में दराती की सहायता से हाथ द्वारा कटाई की जाती है अथवा एक मशीन का उपयोग किया जाता है जिसे हार्वेस्टर कहते हैं। कटी हुई फसलों से बीज दानों को भूसों से अलग किया जाता है जिसे थ्रेसिंग कहते हैं और ये कंबाइन मशीन द्वारा किया जाता है। वास्तव में हार्वेस्टर थ्रेसर से संयुक्त रूप है। छोटे खेतों में किना किसान अनाज को दानों को फटक फटक कर अलग कहते हैं, जिसे वाइन कहते हैं। आप एक कक्षा छः में पढ़ चुके हैं। भंडारण। उत्पादन उत्पाद एक भंड उत्पाद का भंडारण एक महत्वपूर्ण कार्य है। यदि फसल के दानों को अधिक समय तक रखना तो उन्हें नमी, कीट, चूहों एवं सूक्ष्म जीवों का सूक्ष्म जीव से सुरक्षित रखना होगा। ताज़ा फल ताज़ा फसल में नमी की मात्रा अधिक होती है। यदि फसल के दानों को सुखाया सुखाए बिना भंडारित किया जाता है तो ख़राब हो सकते हैं अथवा जीवों द्वारा आक्रमण से अंकुरण के लिए अनुपयोगी हो जाते हैं। अतः भंडारण से पहले दानों बीजों को धूप में सुखाना आवश्यक है, जिससे उनकी नमी में कमी आती है। इससे उनकी कीट पीड़कों, जीवाणु, कवक से सुरक्षा हो जाती है। किसान अपनी फसल को उत्पादन उत्पाद कर भंडारण जूट के बोरों, धातु के बड़े पात्रों में करते हैं, परंतु बीजों का बड़े पैमाने में भंडारण साइलो भंडार गृह में किया जाता है, जिससे उनको पीड़कों जैसे चूहे, कीटों से सुरक्षित रखा जाता है। नीम की सूखी पत्तियों से घरों में अनाज में भंडारण के उपयोग किया जाता है। बड़े भंडार घरों में अनाज को पीड़कों और सूक्ष्म जीवों सुरक्षित रखने के रासायनिक उपचार किए जाते हैं। जंतुओं से भोजन।
जंतु भी हमें विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ प्रदान करते हैं। समुद्र के तटीय क्षेत्रों में रहने वाली मछली का मुख्य आहार के रूप में उपयोग करते हैं। मछली पिछली कक्षाओं में पौधों से प्राप्त करने वाले खाद्य पदार्थों के विषय में आप पढ़ चुके हैं। हमने अभी सीखा कि फसल उत्पादन के विभिन्न प्रकार हैं, ठीक है। जब बड़े पैम इसी प्रकार घरों में अथवा फार्मों में पालने वाले पालतू पशुओं को उचित भोजन, आवास एवं देखभाल आवश्यकता होती है। जब बड़े पैमाने पर की जाता है तो उसे पशुपालन कहते हैं। मछली स्वास्थ्य के लिए अच्छा आहार है। हमें मछली से कॉड लीवर ऑयल मिलता है जिसमें विटामिन डी की प्रचुर मात्रा होती है, ठीक है। हमने क्या क्या सीखा? अपनी बढ़ती हुई जनसंख्या को भोजन प्राप्त करने के लिए हमें कृषि की पद्धतियों की कृषि पद्धतियों को अपनाना चाहिए। किसी स्थान पर उगाए जाने वाले एक ही प्रकार के पौधों को फसलें कहते हैं। भारत में ऋतुओं के आधार पर दो भागों में बांटा गया फसलों को, रबी और खरीफ। जुताई करके मिट्टी तैयार करना, समतल करना आवश्यक है और हल व पाटल का उपयोग किया जाता है, ठीक है। बीजों को उचित गहराइयों पर बोना अथवा बीज उचित दूरी रखना अच्छी उपज के लिए आवश्यक है। सीड ड्रिल की सहायता से बुआई की जाती है। मिट्टी में पोषकों की समृद्धि एवं पुनः पूर्ति के लिए आवश्यकता होती है, जिससे कार्बनिक खाद अथवा उर्वरक के उपयोग उपयोग से किया जाता है। फसलों की नई किस्मों के आने से रासायनिक उर्वरकों के उपयोग में वृद्धि हुई है। उचित समय एवं अंतराल पर फसल को फसल को जल देना सिंचाई कहलाती है। निराई में अवांछित फल अवांछित एवं बिना उगाए जाने पौधों को हटाया जाता है, जिन्हें खरपतवार कहते हैं। कटाई का अर्थ है पकी हुई फसलों को हाथों से या मशीन से काटना। दानों को भूसों से अलग करना थ्रेसिंग कहलाता है। बीजों को पीड़कों या सूक्ष्मजीवों से संरक्षित करने की प्रक्रिया भंडारण की आवश्यकता होती है। पशुओं को पालकर भी खाद्य पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं, इसे पशुपालन कहा जाता है। धन्यवाद।